तो दोस्तों, वैसे तो मैं आपको समय समय पर फाइनेंशियल प्रॉब्लम या ग्रहों से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट जानकारियाँ देता रहता हूँ, पर आज की जो जानकारी है वो उन लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है जो कि फाइनेंशियल प्रॉब्लम से एक्चुअल में गुजर रहे हैं और उनकी कुंडली में शुक्र छठे भाव का है। छठे भाव का शुक्र, तो ऐसा कहा गया है कि जो स्त्री की इज्जत करे, स्त्री को पूरी तरीके से सुखी रखे, तो उसके जीवन में धन और माया की कभी कमी नहीं आती है, कभी भी वो फाइनेंशियल दिक्कतों से नहीं गुजरता है। पर कुछ हमारी तरफ से ऐसी गलतियां हो जाती हैं या फिर हमारे जीवन साथी की तरफ से ऐसी गलतियां हो जाती हैं जिसके कारण इंसान फाइनेंशियल ट्रबल में आना शुरू हो जाता है। जब भी किसी की कुंडली में सिक्स्थ हाउस का शुक्र है तो ऐसे केस में ये कहा गया है कि उसकी धर्मपत्नी कभी भी घर में नंगे पैर ना चले। शनि के उपाय, शनि को सही रखना ज़रूरी है और समय समय पर बृहस्पति की मदद शनि तक पहुंचाना बहुत ज़रूरी होता है। ये कैसे मदद पहुंचाई जाती है, कैसे ये मदद पहुंचा के हम फाइनेंशियल दिक्कतों को दूर कर सकते हैं, क्या ये छोटे-छोटे उपाय होते हैं, क्या ये सावधानियां होती हैं, इन्हीं को आपको समझना है। अगर फाइनेंशियल दिक्कत बहुत ज़्यादा है, आपके कर्ज़ बढ़ते जा रहे हैं, कर्ज़ उतरने का नाम नहीं ले रहे हैं, आप फाइनेंशियली एक तरीके से आपका ग्राफ डाउन होता जा रहा है, तो सिंपल सा एक उपाय कर लेना कि आपको अपनी वाइफ को ये कह के रखना है कि घर में नंगे पैर बिल्कुल ना घूमें। और जिसकी भी कुंडली का शुक्र छठे भाव का है, अगर ये मर्द है तो उसकी वाइफ कभी भी अपने बाल ना कटवाए। जितने लंबे बाल रखेगी उतनी ही घर में सुख समृद्धि और पैसों की बरकत बढ़ेगी। और इस चीज़ का और ध्यान रखें कि ऐसे व्यक्ति की वाइफ कभी भी मर्दाना कपड़े यानी कि जेंट्स कपड़े ना पहने। कई बार आपने देखा होगा घर में टी शर्ट, लोअर ये सब पहनते हैं या जीन्स पहनते हैं, तो ऐसे केस में फाइनेंशियल दिक्कत आनी शुरू हो जाती है। जितना ही शुक्र के प्रभाव को बढ़ाएंगे उतना ही यहाँ पर शुक्र आपके जीवन में फाइनेंशियल दिक्कतों को दूर करने में सहायक सिद्ध होगा। और एक उपाय और है जो कि बहुत अच्छा है, जो कि आपके मैरिड लाइफ में आपसी संबंधों को भी सुधारेगा और शुक्र को अच्छा बनाने में मदद करेगा। वो मदद होगी शनि को मदद पहुंचानी। शनि को मदद पहुंचानी है बृहस्पति से, यानी कि आपको अपनी वाइफ को समय समय पे, सालगिरह पर, बर्थडे पर, जैसे भी आपको मौका लगा करे, तो आपने सोने का एक क्लिप जो कि बालों में लगाया जाता है, लेडीज़ के बालों में लगता है, जितना ही आपका सामर्थ्य हो वैसा बनवा लीजिए, चाहे पिन बनवा लीजिए, चाहे क्लिप बनवा लीजिए, कुछ भी बनवा लीजिए, पर ऐसा क्लिप अपनी वाइफ को आप गुरुवार के दिन ज़रूर दान करें। इससे, इसके पीछे लॉजिक ये होता है कि जो बृहस्पति की धातु है वो सोना है और जो बाल हैं हमारे वो शनि का रूप हैं। तो शनि जब भी बृहस्पति की मदद पाएगा तो वहाँ पर एक शुभता को वो पाएगा और आपके जीवन में आ रही फाइनेंशियल दिक्कतों को दूर भगाएगा। तो है तो ये बहुत छोटी सी, जिसे हम कहते हैं कि प्रैक्टिकल तरीके से भी आपके मैरिड लाइफ के रिश्तों को सुधारेगा। और जिसकी भी वाइफ की हेल्थ ख़राब रहती है, बहुत ख़राब रहती है, कुछ ना कुछ दिक्कतें आती रहती हैं, तो उनके लिए सिंपल यही है कि घर में कभी भी नंगे पैर मत घूमें वो स्त्रियाँ।
अपने पैर में चप्पल पहन लीजिए, सर्दियाँ आ गई तो आप सॉक्स पहन के रखिए, कुछ भी पहन के रखिए, पर अपना जो तलवा होता है पैर का जो नीचे का हिस्सा होता है वो कभी भी ज़मीन से टच ना हो। तो यहाँ पर ये चीज़ आपके लिए एक नेगेटिव इफ़ेक्ट लाती है। वाइफ का स्वास्थ्य तो ख़राब होगा ही होगा, साथ ही साथ घर में जो आपके पैसों की दिक्कतें हैं उसमें भी बढ़ोतरी आनी शुरू हो जाएगी। अब इसके साथ साथ कुछ छोटे उपाय भी होते हैं जो कि चंद्रमा के उपाय किए जाते हैं। अगर जिसकी भी कुंडली में शुक्र छठे भाव का है तो ये एक बहुत गंदा गुस्सा देता है इंसान के अंदर, इंसान झुंझलाया सा फिरता है, लड़ने को उतारू रहता है। तब इस केस में यहाँ पर चंद्रमा की मदद शुक्र को दी जाती है। आपको एक चांदी की ठोस गोली कम से कम चार ग्राम की अपनी पॉकेट में ज़रूर रखनी है। अगर महिला हैं तो गले में वो पहन सकती हैं। किसी पिंजरे नुमा एक आकृति को बनवा के उसके अंदर गोली आपकी फ्री घूमती हुई वो गोली आप पहन सकते हैं। इसकी पूरी जानकारी आप मेरी वीडियो देख सकते हैं। उसमें आप शुक्र की गोली या पिंजरा गोली आप टाइप करेंगे तो आपके सामने वो वीडियो आ जाएगी और वो वीडियो आप आराम से देखिए और पूरे उसके जो जानकारी है वो हासिल करके आप उस हिसाब से उसको यूज़ कर सकते हैं। चाहे तो गले में पहनिए, चाहे अपनी पॉकेट में रखिए, जैसे भी है शुक्र को सही करने का ये बहुत ही ज़बरदस्त तरीका है। और साथ ही साथ आपको क्या करना है, मंदिर में, मंदिर यानी कि धर्म स्थान में आपको चंद्रमा की चीज़ें जैसे कि दूध, चावल, मिश्री, ये चीज़ें आप वहाँ पे चढ़ाया करें। समय समय पर सोमवार के दिन चढ़ाते रहेंगे तब भी शुक्र के काफ़ी अच्छे प्रभाव आपके ऊपर आएंगे, फाइनेंशियल दिक्कतों से आप निकलोगे। और एक उपाय और कहलाता है जो कि शुक्र का काफ़ी कारगर सिद्ध उपाय है। आपको कांसे की कटोरी लेनी है, कांसा जिसको ब्रॉन्ज कहा जाता है, छोटी सी कटोरी लीजिए, उसके अंदर आप गाय का देसी घी पीला वाला जो होता है वो भर सकते हैं, या फिर आप दही भी डाल सकते हैं। और आपको कटोरी सहित ये जाके मंदिर में किसी मूर्ति के आगे रखकर प्रार्थना अपनी बोलकर आपको चले आना है। ये सिंपल उपाय है, आप महीने में एक बार भी कर सकते हैं, छः महीने में एक बार भी करते रख सकते हैं और ये करते रहिए, आपको काफ़ी अच्छे बेनिफिट्स आपको दिखाई देने शुरू हो जाएंगे। और इसके साथ साथ अपने घर में आप एक कामधेनु गाय की मूर्ति ज़रूर सजा के रखिए और सजाने की जो डायरेक्शन है वो भी ध्यान रखिए कि डायरेक्शन क्या होनी चाहिए। आपके घर की नॉर्थ वेस्ट या साउथ वेस्ट की डायरेक्शन में आप ये मूर्ति सजा के रखिए, देखिए कैसे आपके घर की फाइनेंशियल बरकत होना शुरू हो जाती है। बाकी इन सब जानकारियों को आप ज़रूर गौर फरमाइएगा। बाकी नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए अपने सुभाष भाई को आज्ञा दीजिए। नमस्कार।